हलो दोस्तों आप सभी का हमारे चैनल पहेलिया लोजिक सवाल में बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छी लगे तो उसे लाइक करें आज की हमारी पहली पहेली है एक दिन नेहा के घर पे नेहा की दो दोस्त मीरा और दिया दोनों आते हैं तीनों दोस्त आपस में खूब बाते करते हैं तबी दिया और मीरा की नजर नेहा के घर की दिवार पर बनी हुई हाइट की स्केल पर पड़ती है दोनों कहती हैं कि चलो आज हम तीनों अपनी अपनी हाइट नापते हैं देखते हैं कि हम सब की हाइट कितनी है तो एक एक करके तीनों दोस्त नेहा, मीरा और दिया अपनी अपनी हाइट नापते हैं तीनों दोस्तों की लंबाई एक जैसी 4.9 फिट होती है उसके बाद तीनों सोचते हैं कि आज हम तीनों दोस्त एक साथ शॉपिंग करने के लिए जाते हैं तो तीनों दोस्त घर से शॉपिंग करने के लिए निकल जाते हैं वहां जाके तीनों दोस देखते हैं कि शॉपिंग मॉल में सेल लगी हुई है तो तीनों उस मॉल में अंदर जाते हैं और अंदर जाके अपने लिए तीनों कुछ ना कुछ शॉपिंग करती हैं तीनों अपने लिए कुछना को शॉपिंग करने के बाद वापिस नेहा के घर आ जाती है, वहाँ आके तीनों एक दूसरे को अपनी अपनी शॉपिंग की ड्रेस दिखाती है, उसके बाद मीरा, नेहा और दिया दोनों से कहती है कि चलो एक बार फिर से हम तीनों अपनी अपन हाइट नापते हैं लेकिन तभी उसमें दिया की हाइट दो इंच बढ़ जाती है यानि कि तीनों दोस्तों की लंबाई पहले 4.9 फीट ठी और अभी इन तीनों में से दिया की हाइट 2 इंच बढ़ जाती है अभी थोड़ी दर पहले तो तीनों दोस्तों ने अपनी हाइट नापी थी तो तीनों की हाइट एक बराबर थी लेकिन कुछी घंटों के बाद में तीनों में से दिया की हाइट दो इंच कैसे बढ़ गई दोस्तों क्या आप पता लगा सकते हैं कि ऐसा कैसे हो गया दिया की हाइट कुछी घंटों में दो इंच क दोस्तों क्या पता लगा पाए कि दिया की हाइट कुछी गंटों में दो इंच कैसे बढ़ गई दोस्तों आप देखेंगे कि दिया ने अपने पैरों में हाई हील्स पैनी हुई है और कुछी गंटों पहले जब तीनों दो शॉपिंग के लिए जा रही थी उससे पहले तीनों ने अपनी हाइट नापी थी तभी उस समय दिया ने अपने पैरों में जूते पहने हुए थे और अभी हाई हील्स पहनने के कारण दिया की हाइट दो इंच बढ़ गई है दोस्तों आगे बढ़ते हैं आज की अगली पहली है दोस्तों आपके सामने एक सीन है इस सीन में पांच शब्द छुपे हुए है दोस्तों क्या आप इस सीन को देखकर बता सकते हैं कि इसमें कौन से पांच शब्द छुपे हुए है दोस्तों आंसर जानने से पहले अपना आंसर हमें कमेंट करके बताईए इसका आंसर देने के लिए आपको मिलते हैं 10 सेकिंड दोस्तों क्या आप पता लगा पाए कि इस सीन में कौन से 5 शब्द छुपे हुए हैं दोस्तों इसमें जो 5 शब्द हैं वो है नेम, कौपी, शीट, नोस और बैड दोस्तों आप इनमें से कितने शब्दों को डूण पाए इसका आंसर हमें कमेंट करके बताईए दोस्तों आगे बढ़ते हैं आज की अगली पहली है दोस्तों आपके सामने एक सीन है इस सीन में तीन औरते अपने अपने बच्चों के साथ में एक नाव में मौजूद हैं और तीनों लोग उस नाव से नदी पार करने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन अचानक उसी समय बहुत तेज बारिश और तुफान आ जाते हैं और तीनों अपनी अपनी जान बचाने के लिए वहां से भागने लगते हैं दोस्तों क्या आप बता सकते हैं कि इन तीनों में से कौन तुफान से बच जाएगा दोस्तों, आंसर जानने से पहले अपना आंसर हमें कमेंट करके बताईए इसका आंसर देने के लिए आपको मिलते हैं 10 सेकिंड दोस्तों क्या आप पता लगा पाए कि इन तीनों में से कौन तुफान से बच जाएगा दोस्तों इन तीनों में से दूसरे और तीसरे नंबर वाली जो औरत है और उनके पास जो बच्चे हैं वो बच जाएंगे दोस्तों आप देखेंगे कि पहले नंबर वाली औरत जिस नाव में बैठी हुई है उस नाव को चलाने वाला चप्पू जो है वो टूटा हुआ है तो वो नाव आगे नहीं बढ़ पाएगी वो वहीं पर रुख जाएगी जबकि बाकी दोनों नाव के चप्पू बिल्कुल ठीक है तो वो दोनों नाव आसानी से तुफान को पार कर सकती है दोस्तों आपको हमारी आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो उससे लाइक, शेयर, कमेंट करें और सब्सक्राइब भी करें थैंक यू